सो हेलो एवरीवन, मैं आपको आज सिखाऊंगा कि Meesho के ऊपर किस तरीके से listing करी जाती है Meesho के सप्लायर पैनल पे। Meesho पर listing करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर सर्च करना है supplier dot Meesho dot com. जैसे ही आप इसको सर्च करते हैं आप सीधा इसके Meesho के सेलर बोर्ड पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको राइट साइड पे लॉगिन दिख रहा होगा। लॉगिन पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना है। ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आप कुछ इस तरीके के डैशबोर्ड पे एंटर होंगे। ये मेरा एक अकाउंट है, मैं इसमें आपको आ, सिखाऊंगा कि एक सिंगल प्रोडक्ट की लिस्टिंग्स कैसे करी जाती है। सिंगल listing करने के लिए सबसे पहले आपने लेफ्ट साइड पे यहाँ पर देखना है कैटलॉग अपलोड, इस पे क्लिक करना है। कैटलॉग अपलोड के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सेकंड स्टेप हमारा ऐड सिंगल कैटलॉग, हमें यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड में मल्टीपल कैटेगरीज आ रही हैं, mobile tablets, home and living, women fashion, man fashion. आपका जिस भी कैटेगरी में प्रोडक्ट है आप वहां पे डाल सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हैं। सपोज मैंने सर्च करना है यहाँ पर आ, साड़ी की, अगर मैं listing करना चाहता हूँ तो साड़ीज मैंने जैसे लिखा साड़ी, तो यहाँ पर नीचे कैटेगरीज आ गई। तो जो मेरी परफेक्ट कैटेगरी होगी मैं उसको सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सबसे पहले ही हमसे इमेजेस रिक्वायर करता है। Meesho के ऊपर आप मिनिमम वन इमेज और मैक्सिमम नाइन इमेजेस डाल सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट एंगल से। ऐड प्रोडक्ट इमेज पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं, यहाँ पर अभी मेरे पास एक इमेज है, अगर मेरे पास दो चार इमेज होंगी तो मैं एक साथ भी सिलेक्ट कर सकता हूँ उनको। तो अभी मेरे पास एक इमेज है तो मैं एक इमेज पे क्लिक करके ओपन पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं ओपन पे क्लिक करता हूँ, यहाँ इसे कंटिन्यू आप देख सकते हैं, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू करते ही आप Meesho के listing वाले बोर्ड में एंटर हो जाते हैं। सबसे पहले ये आपसे आप एक चीज याद रखें, जो फील्ड यहां पर आपको स्टार में दिखेंगी वो वाली फील्ड आपको भरना मैंडेटरी है। वो सारी चीजें आपके लिए ऑप्शनल नहीं है, वो आपको डिटेल फिल करना ही होगा। इवन इन केस अगर आपको अपने प्रोडक्ट की एक्स्ट्रा इमेजेस भी डालनी है तो वो आप यहां से भी डाल सकते हो, ऐड इमेज पे क्लिक करके जो भी इस प्रोडक्ट की तीन चार और एक्स्ट्रा इमेजेस होंगी वो आप यहां पर डाल सकते हो। यहां पर आप देखेंगे नेट वेट ग्राम्स में, हमेशा याद रखें कि आपको जो आपके प्रोडक्ट का नेट वेट है वो ग्राम्स में यहाँ पर डालना है। लाइक अगर साड़ी 800 ग्राम की है तो हमें यहाँ पर 800 डालना है। उसके बाद स्टाइल कोड, प्रोडक्ट आईडी यहाँ पर आपको लिखा दिख जाएगा, ऑप्शनल है, अगर है तो आप डालिए, अगर नहीं है तो आप इस फील्ड को खाली छोड़ दीजिए। अगर सपोज मेरे पास है M A P K S five four three two, ये मेरा स्टाइल कोड है तो मैंने यहाँ पर डाल दिया। अदरवाइज नहीं है तो ऑप्शनल डिटेल है, आप छोड़ सकते हैं। प्रोडक्ट नेम, जो भी आपकी आ, साड़ी है आप उसकी प्रोडक्ट नेम जो है वो आप डाल सकते हैं, आ, साड़ी फॉर वुमेन मेक श्योर स्पेलिंग्स और फर्स्ट जो आपका कैरेक्टर का वर्ड है वो कैपिटल रहे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक अपना जो मेरा टाइटल है वो मैंने यहाँ पर बना लिया प्रोडक्ट नेम का। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं साइज। साइज में यहाँ पर आप एक चीज ये देखेंगे कि फ्री साइज, फ्री साइज पर जैसे ही आप क्लिक करके अप्लाई करते हैं, ये आपसे यहाँ पर डिटेल्स पूछता है फ्री साइज की इन्वेंट्री का। इन्वेंट्री आप यहाँ पर बता सकते हैं कि इन्वेंट्री में स्टॉक कितना है आपका, एक है तो एक, दो है तो दो, तीन है तो तीन। आगे उस इन्वेंट्री का अगर कोई S K U I D है तो वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हो। अगर कोई ब्लाउज साइज मीटर्स में उसका कितना है, साड़ी का लेंथ साइज मीटर्स में कितना है, वो आप यहाँ पर डाल सकते हो। अगर है तो आप डालिए, अदरवाइज ये फील्ड सारी ऑप्शनल्स हैं। तो मैंने यहाँ पर इन्वेंट्री में डाल दिया कि मेरे पास ये वाली साड़ी तीन स्टॉक्स में पड़ी है। उसके बाद मैं नीचे जैसे ही ड्रॉप डाउन करता हूँ तो यहाँ पर आ, मुझसे डिटेल्स और रिक्वायर करता है कि आ, आ, जो डिटेल्स है यहाँ पर ब्लाउज का डिटेल्स पूछ रहा है कि जो आप साड़ी के साथ ब्लाउज दे रहे हैं। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है आप कुछ मैनुअली टाइप नहीं कर सकते, जो ड्रॉप डाउन में दे रखा होगा आपको उन्हीं में से कुछ सिलेक्ट करना होगा। अगर आप ब्लाउज नहीं दे रहे हो तो विदाउट ब्लाउज, अगर स्टिच्ड ब्लाउज दे रहे हो तो आपको यहाँ सिलेक्ट करना है। अगर मैं साड़ी के साथ ब्लाउज सेल नहीं कर रहा हूँ तो मैं विदाउट ब्लाउज पे क्लिक करूंगा। याद रहे आप यहां पर सिर्फ प्रोडक्ट नेम या कुछ ही फील्ड्स में मैनुअली टाइप कर सकते हैं, अदर ऑप्शनल डिटेल्स में आप मैनुअली टाइप नहीं कर सकते। जो ड्रॉप डाउन में डिटेल होगा आपको वही डालना पड़ेगा। अगर आप ब्लाउज नहीं दे रहे हो तो यहां पर आप देख सकते हो कि ब्लाउज फैब्रिक है, यहाँ पर अगर आपने ब्लाउज नहीं दिया है तो ऑब्वियसली उसका फैब्रिक नहीं होगा। अगर यहाँ पर आप साथ में ब्लाउज दे रहे हो तो यहाँ पर अदर मटेरियल्स इन्होंने डाल रखे हैं, आप इनको अदर मटेरियल्स में यहाँ सर्च करके अपना देख सकते हैं जो भी आपका मटेरियल है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर देखिए जो साड़ी के बॉर्डर है, बॉर्डर्स के बारे में भी पूछ रहा है कि जारी का है, सॉलिड बॉर्डर है, प्रिंटेड बॉर्डर है, लेस, जो भी आपकी साड़ी का है तो यहाँ पर आप डाल सकते हैं। अगर बॉर्डर नहीं है तो आप नो बॉर्डर भी कर सकते हैं। लाइक हमारा अगर प्रिंटेड बॉर्डर है तो मैंने प्रिंटेड सिलेक्ट कर लिया। कलर, जो मेरी साड़ी का कलर होगा मैं मैनुअली यहाँ टाइप नहीं कर सकता। यहाँ पर आप देखेंगे अगर वो ब्लू कलर है, एक्वा ब्लू, तो मैं एक्वा ब्लू पे क्लिक करूंगा। अगर वो रेड है तो रेड, अगर वो ब्लैक है तो ब्लैक। ये मैं आपको सिंगल listing के बारे में बता रहा हूँ, एक्वा ब्लू। उसके बाद यहां पर आप देख सकते हैं कि पैक ऑफ नेट क्वांटिटीज आपके प्रोडक्ट का कितना है, मतलब आप अपने प्रोडक्ट को पैक में सेल आउट कर रहे हो, सिंगल सेल कर रहे हो, आ, sari with kurta sell out कर रहे हो, वो आप अपने टाइटल पे मेंशन करके यहाँ पर कर सकते हैं। अगर मैं सिंगल साड़ी ही लिस्ट सेल आउट कर रहा हूँ तो मैं यहाँ सिंगल सिलेक्ट करूंगा। अगर मैं इसको पैक टेन में सेल आउट कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पर पैक टेन सिलेक्ट करके अपने टाइटल में लिख दूंगा कि sari aqua blue colour with pack ten. तो मैं यहाँ पर सिंगल कर रहा हूं तो मैंने सिंगल लिखा है। साड़ी का जो मेरा फैब्रिक है वो सिल्क है।
यहाँ पर आप सर्च ऑप्शन भी देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर सर्च भी कर सकता हूँ कि सिल्क में भी काफ़ी कैटेगरीज आ रखी हैं कि इसमें से कौन सा है, सना सिल्क है, सैटिन सिल्क है, सिल्क ब्लेंड है। अगर नॉर्मल सिल्क है तो आप सिल्क पे सिलेक्ट कर सकते हैं और वो आपका कॉलम यहाँ पर आ जाएगा। ट्रांसपेरेंसी यहाँ पर आपसे रिक्वायर कर रहा है कि अगर ट्रांसपेरेंसी आपकी साड़ी में है येस तो येस, नहीं है तो नो, तो आप यहाँ पर नो पे सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर टाइप आप बता सकते हैं कि आ, कोई भी कैटेगरी जिसको आपकी साड़ी जो है किस टाइप की है, असम सिल्क है, बाग है, बनारसी है, बंधनी है, ठीक है। आपकी कोई भी साड़ी का जो भी टाइप होगा वो आप यहाँ पर इस ड्रॉप डाउन में से सिलेक्ट करके डाल सकते हैं। अगर हमारा बनारसी साड़ी है तो हम यहाँ पर बनारसी साड़ी पे क्लिक करते हैं। उसके बाद आपसे यहाँ पर डिटेल पूछता है country of origin. Country of origin में हम यहाँ पर इंडिया सिलेक्ट करते हैं। मैन्युफैक्चरर डिटेल्स में हम अपनी कंपनी का नाम डाल देते हैं। सपोज जो भी एक्स वाई जेड आपकी कंपनी का नाम हो वो आपने यहाँ पर डालना है, but minimum nine to ten characters up रखना। ये मेरी कंपनी का नाम है और यही मेरी पैकेट डिटेल्स है। पैकेट डिटेल्स में आप और मैन्युफैक्चरर डिटेल्स में अपनी कंपनी की डिटेल डालने से बेटर है कि आप अपनी कंपनी का नेम भी डाल दें तो भी वेल एंड गुड है। अदरवाइज अगर आप अपनी फ़ोन नंबर्स एंड आईडीज़ वगैरह डालेंगे तो वो मैंडेटरी नहीं है, वो डालना ज़रूरी भी नहीं है। तो आप यहाँ पर मैन्युफैक्चरर डिटेल्स में अगर अपनी कंपनी का नाम डाल देंगे तो वो ज़्यादा बेटर है। उसके बाद आपको यहाँ पर प्राइस एंड टैक्स, ये प्राइजेस वगैरह आपसे पूछ रहा है कि आप अपने प्रोडक्ट का क्या प्राइस रखना चाहते हैं जो Meesho पे Sell आउट करना चाहते हैं। सपोज मैं अपनी साड़ी का साइज यहाँ पर आ, मैंने डाल दिया है कि 2000 या फिर मैंने यहाँ पर डाल दिया है कि 700। जो भी मेरी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो Meesho का प्राइस होगा वो यहाँ पर प्रॉपर तरीके से कैलकुलेट होकर यहाँ पर कमीशन फी ज़ीरो लगता है Meesho पे, आप जानते हैं। लेकिन जो टैक्स का यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हैं टैक्स के माइनस थर्टी वन रुपीज़ हो गए, इतने आपको डिलीवर होंगे। तो उस हिसाब से आप अपना प्राइस भी यहाँ पर सेट कर सकते हैं कि सपोज मेरा 800 का प्राइस है तो मैं उस अकॉर्डिंगली भी मेरे को यहाँ पर अगर मैं 800 का है तो मुझ पर 33.8 का टैक्स लग रहा है, जिससे मैं seven sixty six point two rupees मेरे पास आएंगे। तो जो Meesho पे आपने प्राइस रखना है, फिर उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे एमआरपी आपसे रिक्वायर करता है, तो एमआरपी ऑब्वियसली वो ज़्यादा होगा, 1200 एमआरपी है और 800 रुपये की साड़ी है। और आपकी साड़ीज़ के ऊपर जीएसटी आप कितना पे करते हैं आप उस अकॉर्डिंगली यहाँ पर करेंगे। अगर 12% है तो 12%, 5% है तो 5%। और जो आपकी साड़ी का एचएसएन कोड होगा वो एचएसएन कोड यहाँ पर आप फाइंड रेलेवेंट एचएसएन कोड पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से देख सकते हैं इसमें से जो भी आपका एचएसएन कोड है वो आपको सिलेक्ट करना है साड़ीज़ के ऊपर। तो जैसे अगर मेरा सपोज ये फर्स्ट वाला है तो मैं फर्स्ट वाला सिलेक्ट कर लूँगा। मेक श्योर आप याद रखें एचएसएन आप मैनुअली टाइप नहीं कर सकते हैं, यहाँ पर आपको जो ड्रॉप डाउन में दे रखा है आपको सिर्फ वही सिलेक्ट करने होंगे।
उसके बाद यहाँ पर एडिशनल डिटेल्स होती हैं। एडिशनल डिटेल्स यहाँ पर आप देख सकते हैं किसी भी डिटेल पे स्टार नहीं बना हुआ है, इट मीन्स ये सारी डिटेल्स ऑप्शनल है। फिर भी अगर आपको अपनी listing की क्वालिटी इंप्रूव रहता है, आप ज़्यादा से ज़्यादा जितना डिटेल्स अपने प्रोडक्ट के बारे में बताएंगे तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं कि अगर ब्लाउज़ है अगर आप दे रहे हो तो उसका क्या कलर डालना है, ब्लाउज़ पैटर्न क्या है, बॉर्डर का वेट क्या है, ब्रांड यहाँ पर कुछ बड़े बड़े ब्रांड्स यहाँ पर दे रखे हैं कि आप किसी के ब्रांड के अंडर हो या फिर ये सारी डिटेल्स यहाँ पर ऑप्शनल है, भरना ज़रूरी नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ओकेशंस आपसे रिक्वायर कर रहा है कि ब्राइडल साड़ी है, ब्राइडल साड़ी है तो ब्राइडल साड़ी पे क्लिक कर सकते हैं, डेली वियर है तो डेली वियर, मतलब बेसिक डिटेल्स है। पैटर्न्स चेक है, जो भी है, डिजिटल प्रिंट है, प्रिंटेड है, जिस तरीके से भी आप डालना चाहते हैं वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर लास्ट ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिखेगा डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं कि आपको 6000 कैरेक्टर्स तक आप यहाँ पर लोड कर सकते हो। इधर आपको कॉर्नर में वो दिखा रहा है, तो जो भी आप बताना चाहते हो कि festival wear, classy sari for daily casual, जो भी एक्स वाई जेड आपको अपना एक डिस्क्रिप्शन प्रिपेयर करना है जो डिटेल्स आपकी पढ़ पाएँ तो वो आप डाल दीजिए। अदरवाइज डिस्क्रिप्शन डालना ज़रूरी रहता है क्यों, क्योंकि आपके प्रोडक्ट की डिटेल्स खरीदने वाले को प्रॉपर तरीके से पता रहे। उसके बाद इंपोर्टर डिटेल्स आ जाता है। इंपोर्टर डिटेल्स में आप अपना इंफॉर्मेशन यहाँ पर एंटर कर सकते हो, बट ये रिक्वायर्ड नहीं है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो, सबमिट कैटलॉग पे क्लिक कर देते हो, सबमिट कैटलॉग पे क्लिक करते हो तो ये आपका क्यूसी, अंडर क्यूसी में चला जाएगा। स्टेटस आप देख सकते हैं, अभी मैंने ड्राफ्ट में सेव करा है, अंडर क्यूसी में चला जाएगा। क्यूसी पास होने में 24 टू 48 आवर्स लगते हैं। जैसे ही आपके प्रोडक्ट का क्यूसी पास हो जाएगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे जैसे अदर प्रोडक्ट्स का क्यूसी पास हो गया तो वो यहाँ पर क्यूसी पास के साथ आ जाएगा, यानी कि वो एक्टिव हो गया। और एक्टिव इन्वेंट्री को आप इन्वेंट्री वाले सेक्शंस में जाकर एक्टिव इन्वेंट्रीज अपनी चेक कर सकते हैं। सो गाइज ये थी Meesho के ऊपर किस तरीके से listing करी जाती है उसकी ट्रेनिंग। आई होप ये आपको वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। Thank you so much.